हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 11 नवंबर से लेकर 17 नवंबर तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए एरीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फाइव ऑफ कप्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी खास चीज़ को लेकर या फिर ओवरऑल ही इमोशनली थोड़ा सा आप लो फील कर रहे हैं। अब देखिए इसके लिए सब एरीज के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन ये कार्ड कहता है कि शायद you know कुछ चीज़ें आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं या फिर कोई चीज़ आपने मिस करी। अगेन ये भी सब एरीज के लिए डिफर करेगा, लेकिन देखिए जब भी ये कार्ड आता है ना, इस कार्ड का मैसेज यही होता है ऑल इज़ नॉट लॉस्ट, क्योंकि जैसे कि इस कार्ड में आप देख पा रहे हैं तीन कप ज़रूर गिरे हुए हैं, लेकिन दो कप इस फिगर को ऑफर किए जा रहे हैं, लेकिन ये इतना ज़्यादा जो कप गिरे हुए हैं उन पे फोकस कर रहे हैं कि जो अच्छी चीज़ें हैं उनको देख ही नहीं पा रहे हैं। और बहुत सारे चांसेस हैं एरीज की आप भी इन्हीं एनर्जीज़ में रह रहे हैं, जो चीज़ें अगेन आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, आप इतना उन पर फोकस कर रहे हैं कि जो अच्छी चीज़ें हैं उनको नहीं देख पा रहे हैं, जो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं या मिल रही हैं उनको आप इग्नोर कर रहे हैं। और जब भी हम ऐसा कर रहे होते हैं ना तो फिर हमें उस टाइम नहीं रियलाइज़ होता, लेकिन जब बाद में रियलाइज़ होता है फिर हम उसके लिए रिग्रेट करते हैं और ये एक विशियस साइकिल होता है जिसमें हम बहुत बहुत डीप जाते रहते हैं। तो इस वीक आप इस विशियस साइकिल को ब्रेक करें, जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं उनसे अपना फोकस हटा के जो अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, मिल रही हैं, या जो भी अच्छी चीज़ें आपके प्रोफेशनल फ्रेंड में हैं आप उन पे फोकस करें और आप देखेंगे कि आप कितना अच्छा फील करेंगे। और जैसे ही आपकी एनर्जीज़ में एक शिफ्ट आएगा वैसे ही और ज़्यादा अच्छी चीज़ें आप यूनिवर्स से अट्रैक्ट करना शुरू कर देंगे और आप इस विशियस साइकिल से खुद को बाहर निकाल पाएंगे। जो भी अगर आपका नुकसान हुआ या फिर कुछ भी इश्यूज़ मसले हैं आप उनको भी सॉल्व कर पाएंगे, अपने नुकसान की भरपाई कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आपने ज़रूर रखना है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मैजिशियन का कार्ड है, very very positive card. Magician का कार्ड मैजिकल एनर्जीज की बात करता है और कहीं you know बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस भी फील करने की बात करता है।
तो जो भी आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, आप बहुत कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं और आप you know एक होता है ना कि जो भी इश्यूज अगर हैं उन पे पर्सनल फ्रंट में नहीं फोकस करें। पर्सनल फ्रंट में आप सोल्यूशन पे फोकस करें, लेकिन प्रोफेशनल फ्रंट में आप उल्टा कर रहे हैं। तो जो आपके पर्सनल फ्रंट की एनर्जीज है ना, वही आपने प्रोफेशनल फ्रंट में भी रखना है। तो देखिए फिर से मैजिशियन का कार्ड, जैसे मैंने अभी आपको बताया मैजिकल एनर्जीज़ की बात करता है, इसका मतलब ये नहीं है कि कोई मैजिक हो रहा है और you know आपको दिन में तारे दिख रहे हैं या समथिंग लाइक that. दिन में तारे तो नेगेटिव एक फ्रेज़ होता है, बट इस तरीके से नहीं मैं कह रही हूँ। इसका मतलब सिर्फ ये है कि किसी चीज़ के लिए आपने उम्मीद खोई, आपको लगता था अब तो ये काम आपका होगा ही नहीं, ये तो बनेगा ही नहीं, ये तो पॉसिबल ही नहीं है, या तो वो काम आपका बन रहा है या फिर उसी से रिलेटेड चीज़ें पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रही हैं, आप बहुत होपफुल हो रहे हैं और कहीं you know बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आप लेते हुए दिख रहे हैं। इन द प्रोसेस अगर थोड़ा सा चीज़ों को मैनिपुलेट करना पड़े, डिप्लोमेटिकली चलना पड़े, तो वो भी आप करने के लिए रेडी रहते हुए दिख रहे हैं। But at the same time देखिए, अगर मैजिशियन की एनर्जीज आपकी नहीं हैं, किसी और की हैं, तो हो सकता है वो आपको थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहे हैं, डिप्लोमेटिकली आपके साथ डील कर रहे हैं। और अगर किसी भी इंसान सिचुएशन को लेकर आपके मन में थोड़ा सा भी डाउट हो, आपको लगे कि भाई सामने वाले के इंटेंशंस मोटिव्स ठीक नहीं हैं, आप थोड़े से, या मैं कहूँगी you know अच्छे से कॉशियस रहें। मतलब आप किसी भी चीज़ को फॉर ग्रांटेड ना लें। मैजिशियन हमेशा अलर्ट रहता है और हम मैजिशियन you know हमेशा बहुत ज़बरदस्त तरीके से अपने गोल पे फोकस कर रहा होता है। तो या तो ये आपकी एनर्जीज़ हैं, और अगर ये आपकी एनर्जीज़ नहीं है तो इस एनर्जीज़ में रहने की ज़रूरत है। और अगर आप इन एनर्जीज़ में रहेंगे तो जादू की तरह अपने गोल, अपने मकसद को आप अचीव कर लेंगे। मैजिशियन का कार्ड आपको ये भी मैसेज देता है कि जो भी आप चाह रहे हैं एक्चुअली में आप उसको मैनिफेस्ट कर सकते हैं। अगर फिर से मैं कहूँगी, आप खुद पे कॉन्फिडेंस रखें, आप जिन गॉड को मानते हैं उन पे कॉन्फिडेंस रखें और बहुत फोकस कंसंट्रेशन के साथ अपने गोल, अपने मकसद के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लें। All in all personal front काफ़ी अच्छा जा रहा है। प्रोफेशनल को आप बहुत अच्छा कर सकते हैं, सिर्फ थोड़ा सा अपने माइंडसेट में चेंज लाके। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डेज आप लोगों के लिए होंगे संडे एंड थर्सडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए Taurus, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है जस्टिस। जस्टिस के कार्ड के लिटरल मीनिंग को देखें, न्याय की बात करता है, चीज़ों के फेयर होने की बात करता है, जस्टिस मिलने की बात करता है। तो ओवरऑल अगर हम देखें Taurus, इस वीक आपको ऐसा लग सकता है स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में कि जो मैं डिज़र्व करता था, जो मैं डिज़र्व करती थी, वही मुझे मिला है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि आपके साथ बहुत अच्छा हो रहा है, इसका मतलब ये है कि पीछे जितना गुड़ आपने डाला उतना ही मीठा होगा, यानी कि जितना एफर्ट किया उतना ही उसका पॉजिटिव आउटकम या फिर नेगेटिव आउटकम अगेन जो भी आपने किया है उस हिसाब से आपको मिलेगा। अगर पीछे बहुत एफर्ट करा है तो डेफिनेटली आपको इस वीक पॉजिटिव आउटकम मिलेगा और उतना ही मिलेगा जितना एफर्ट किया, और पीछे अगर बिल्कुल भी एफर्ट नहीं किया है तो इस वीक कुछ भी नहीं मिलेगा। तो इन द सेंस देखिए, मैं आपको ये कहना चाह रही हूँ कि जो आपने पीछे बोया वही आपको मिलेगा, और दूसरी बात, जो आप अभी बो रहे हैं वैसा ही फल आप आगे पाएंगे भी। तो देखिए, जस्टिस का कार्ड एक तरीके से हमें थोड़ा सा अपने कर्म पे भी फोकस करने की बात करता है, थोड़ा सा बहुत फेयर तरीके से चीज़ों को डील करने की बात करता है। हो सकता है बहुत सारे Taurus इसी एनर्जीज़ में हैं जहाँ पर वो कुछ भी अनएथिकल नहीं करना चाह रहे हैं, मॉरली एथिकली करेक्ट होके हर चीज़ करना चाह रहे हैं, और जो लोग ऐसी एनर्जीज़ में नहीं हैं उनके लिए जस्टिस का कार्ड मैसेज दे रहा है, क्योंकि कभी-कभी ऐसी सिचुएशन हमारी लाइफ में आ जाती है और हमें समझ में नहीं आता कि हम क्या करें। एक टेम्पटेशन भी होती है कि थोड़ा बहुत तो चलता है, कोई बात नहीं, बट यहाँ पर अगर इस तरीके की कुछ भी सिचुएशन आती है, जस्टिस का कार्ड आपको यही कह रहा है कि बहुत फेयर तरीके से आप चीज़ों को डील करें। एंड अगेन दूसरा मतलब ये भी है कि इस वीक आपके साथ फेयर रहेंगी चीज़ें, कुछ भी अनएथिकल, कुछ भी रॉन्ग नहीं होगा। और एक और चीज़ जस्टिस कहता है कि हो सकता है कि इस वीक अपने प्रोफेशनल फ्रंट में एक बैलेंस आप लाना चाह रहे हैं, बैलेंस आ रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस आप लेना चाह रहे हैं और बहुत लॉजिकली हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को समझते हुए ही वो डिसीजन, वो चॉइस आप ले रहे हैं, लेना चाह रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ कप्स का कार्ड है। ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा डीमोटिवेटेड आप किसी चीज़ को लेकर महसूस कर रहे हैं, एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग है। होता है ना कभी-कभी हमारा किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व होने का मन नहीं करता है, किसी भी चीज़ में पार्टिसिपेट करने का मन नहीं करता है, हमको ऐसे लगता है कि बस हम you know अपने आप के साथ ही बैठे रहें और कहीं you know हम बहुत ग्रेट भी नहीं फील कर रहे होते हैं, मन बुझा बुझा सा है, आसपास सब कुछ बढ़िया है लेकिन कोई भी चीज़ वो हैप्पीनेस, वो जॉय नहीं दे पा रही है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज Taurus आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं।
और जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि ये सिर्फ और सिर्फ आपका स्टेट ऑफ माइंड है। और देखिए, जब वो हमारा स्टेट ऑफ माइंड होता है तो हम ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं और हम ही उसको चेंज भी कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी ऐसी चीज़ में इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में खुद को इन्वॉल्व करते हैं जिससे कि एक एक्साइटमेंट, एक एंथुजियाज्म आए, आप अपने गोल, अपने मकसद के लिए मोटिवेटेड फील करें, तो इस वीक की एनर्जीज़ को भी आप बेहतर कर पाएंगे। एंड देखिए, जितनी भी अच्छी चीज़ हो, अगर आप ऐसी एनर्जीज़ में हैं, यानी कि आप थोड़ा सा इमोशनली लो फील कर रहे हैं, आप इतना ज़्यादा एक you know enthusiasm, excitement नहीं फील कर रहे हैं, तो स्टार्टिंग में कोई भी चीज़ आपको अच्छी नहीं लगेगी, किसी भी चीज़ में आपको आपका इन्वॉल्व होने का मन नहीं करेगा। और जब ऐसी एक एनर्जी होती है ना, तो हमें अपने आप को फोर्स करना पड़ता है जो भी एक्टिविटीज़ हमें पसंद होती हैं उसमें, और जब हम उसमें खुद को इन्वॉल्व करते हैं फिर धीरे-धीरे हमारा स्टेट ऑफ माइंड बदलता है। तो इस चीज़ पे ज़रूर आप अटेंशन दें, चेक करके करेक्ट करें। इस वीक की एनर्जीज़ को पर्सनल फ्रंट के लिए आप बेहतर कर पाएंगे, क्योंकि फोर ऑफ कप्स का कार्ड किसी भी ख़राब चीज़ के होने की या फिर कुछ भी गलत होने की बात नहीं करता है। ये सिर्फ कहता है कि आप इमोशनली लो फील कर रहे हैं, आप थोड़ा you know इतने एंथुजियास्टिक या एक्साइटेड नहीं फील कर रहे हैं किसी भी चीज़ को लेकर, और इसको आप चेंज कर सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। एंड नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Gemini आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है वाइस काउंसलर। और जैसे कि नाम कहता है, इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में किसी से एडवाइस काउंसलिंग या तो आप ले रहे हैं या फिर किसी को एडवाइस काउंसलिंग आप दे रहे हैं, किसी से कोई चीज़ आप सीख रहे हैं या फिर किसी को कोई चीज़ आप सिखा रहे हैं। अब देखिए, ये सब के लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए लिटरली हो सकता है जिस प्रोफेशन में आप हैं उसी प्रोफेशन से रिलेटेड कोई नॉलेज आप किसी को दे रहे हैं या फिर कोई नॉलेज आप ले रहे हैं, कोई स्किल आप अपडेट करना चाह रहे हैं या फिर किसी को स्किल अपडेट करने में आप हेल्प कर रहे हैं। और कुछ के लिए देखिए, जो लाइफ हमें लेसन्स देती है, क्योंकि life is the biggest teacher of all, तो वो लेसन आपको मिल रहा है। कितनी बारी होता है ना, हम कहते हैं अपने फ्रेंड से कि मुझे ना इतना अच्छा ये एक लेसन मिला है कि मैं हमेशा याद रखूँगा, रखूँगी और मैं कभी भी अब ये गलती दोबारा नहीं करूँगा, या फिर you know कभी भी मैं इस तरीके की चीज़ में खुद को नहीं इन्वॉल्व करूँगा या करूँगी। तो इस तरीके की भी लर्निंग हो सकता है इस वीक अपने आपके प्रोफेशनल फ्रेंड में आपको मिल रही है।
एंड ओवरऑल देखिए वाइस काउंसलर का कार्ड किसी बहुत ही नॉलेजेबल, किसी बहुत ही एक एक्सपीरियंस्ड इंसान को रिप्रेजेंट करता है। तो हो सकता है कि कोई ऐसे इंसान हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, ज़रूरी नहीं है कि उम्र में बड़े हों, आपसे छोटे भी हो सकते हैं, उनसे आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, उनसे आपकी ज़्यादा बातचीत हो रही है और एक स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी भी आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर सकते हैं। All in all professional front ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि कहीं आप बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में खुद को इन्वॉल्व नहीं करना चाह रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं करना चाह रहे हैं। अब रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपका मन ही नहीं कर रहा है, आप बहुत थक गए पीछे एंड uh, आपको लग रहा है कि थोड़ा सा तो रेस्ट करें, थोड़ा सा तो आराम करें। कुछ के लिए हो सकता है कि आप you know health के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं। अब मैं ये बिल्कुल भी नहीं कह रही कि आपकी हेल्थ ख़राब हो रही है या फिर हेल्थ से रिलेटेड इश्यूज़ हैं, बट येस जैसे होता है ना कभी कभी हमें लगता है कि इतनी एनर्जी ही नहीं है बॉडी में, और वो खास कर तब होता है जब हम थक गए होते हैं। कुछ के लिए होता है, हो सकता है कि आप वेकेशन पे you know हैं और जब हम वेकेशन पे होते हैं तो हमारा फोकस सिर्फ एंजॉयमेंट होती है, हम किसी भी चीज़ में बियॉन्ड द पॉइंट खुद को नहीं इन्वॉल्व कर रहे होते हैं। तो अगेन रीज़न सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप थोड़ा सा बैक सीट लेके चीज़ों को अच्छे से समझना चाहते हैं आगे बढ़ने से पहले। तो all in all four of swords is a very very neutral card. ये कार्ड सिंपली ये कहता है कि आप थोड़ा सा आराम करना चाहते हैं, आप किसी भी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होना चाहते हैं, आप थोड़ी सी अपने लिए स्पेस चाहते हैं एंड इन द प्रोसेस आगे के लिए आप प्लानिंग कर रहे हैं, आगे के लिए एक सोच चल रही है। तो फिर से कहूँगी इस तरीके की एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकती हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए ट्वेल्थ हाउस का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें ही कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द व्हील। द व्हील का कार्ड मूवमेंट की बात करता है, शिफ्ट की बात करता है, बहुत तेज़ी से चीज़ों के आगे बढ़ने की बात करता है और कुछ इस तरीके की ही एनर्जीज आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर आप स्टक फील कर रहे थे, आपको ऐसे लग रहा था कि चीज़ें रुक गई हैं, अटक गई हैं, तो उस हिसाब से ये वीक बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि इस वीक आप उसी you know stuck energies में से बाहर निकलेंगे। एंड कुछ के लिए हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवल रिलेटेड आपकी प्लानिंग चल रही है और ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी लक आपको फेवर कर सकता है, किस्मत आपका साथ दे सकती है। तो थोड़ा सा चौकन्ना रहें, अलर्ट रहें, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड ये भी कहता है कि हवा के झोंके की तरह अपॉर्चुनिटी आ सकती है और हवा के झोंके की तरह ही निकल जाएगी। अगर आपने बहुत ज़्यादा टाइम लगाया चीज़ों को समझने में तो आप इस अपॉर्चुनिटी को मिस कर सकते हैं।
ओवरऑल ये भी ग्रोथ, प्रोग्रेस, मूवमेंट, शिफ्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए रिलीज का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि किसी चीज़ को इस वीक आप या तो let go करेंगे, रिलीज़ करेंगे, या फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे होंगे जहाँ पे you know कुछ चीज़ें let go खुद से ही हो रही हैं। एंड this doesn't mean कि कुछ भी ख़राब हो रहा है, बट येस इस तरीके से देखें तो एंडिंग बिगनिंग किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से रह सकती है। और ये कार्ड आपको मैसेज भी दे रहा है कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं, परेशान कर रही हैं, जितनी जल्दी आप उनको let go करेंगे उतनी ही जल्दी जो अच्छी नई चीज़ें आपकी लाइफ में आना चाहती हैं आप उनको अपनी लाइफ में ला पाएंगे और अपनी लाइफ को ग्रोथ और प्रोग्रेस की तरफ लेकर जाएंगे। तो ओवरऑल पर्सनल फ्रंट में क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो छोटी मोटी किसी भी लेवल पे एंडिंग बिगनिंग्स रह सकती हैं। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि ये एंडिंग बिगनिंग अच्छी रहेगी या फिर बुरी रहेगी, क्योंकि अगर आपने पुरानी चीज़ों को क्लिंग किया, आपने जो चीज़ें आपको सर्व नहीं करी हैं उनको let go नहीं किया तो आप परेशान होंगे। और अगर आप सरेंडर मोड में रहेंगे, डिवाइन पे फेथ करके जैसे चीज़ें आ रही हैं वैसे ही उनको लेते जाएंगे तो ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। और हो सकता है इस वीक आप इस चीज़ को नहीं देख पा रहे हैं या महसूस कर पा रहे हैं, लेकिन जो भी इस वीक हो रहा है उसी की वजह से कहीं आपको आगे चल के ऐसे लग सकता है कि आपकी लाइफ में ग्रोथ आई है, एक प्रोग्रेस आई है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red, maroon, rust इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है six of pentacles. Six of pentacles का कार्ड Tarot में कहीं गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज की बात करता है। जैसे कि इस कार्ड में आप देख भी पा रहे हैं कुछ हाथ हैं जो लड़की बैठी है उससे लेना चाह रहे हैं और लड़की कहीं उनको कुछ दे रही है। अब देखिए ये बहुत ही एक जेनरिक सी चीज़ है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो बहुत स्पेसिफिकली तो मैं आपको बता भी नहीं पाऊंगी, लेकिन ये then लेन सबके लिए डिफरेंट लेवल्स पे रह सकता है। कुछ के लिए हो सकता है आप अपना कोई आइडिया अपने किसी कोवर्कर, कोलीग या प्रोफेशनल फ्रेंड में किसी के साथ भी शेयर कर रहे हैं, और कुछ के लिए हो सकता है कोई आपके साथ कोई बहुत ही वंडरफुल आइडिया शेयर कर रहा है। कुछ के लिए हो सकता है आपको उधार पैसे चाहिए, आप किसी से ले रहे हैं या फिर पीछे आपने उधार लिया उसको आप चुकता कर रहे हैं। और देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में उधार को लोन भी कहते हैं, तो इसी से रिलेटेड भी चीज़ें रह सकती हैं। और कुछ के लिए हो सकता है आपके किसी कुलीग, कोवर्कर या प्रोफेशनल फ्रेंड में किसी को भी मनी, पैसा या फिर किसी भी चीज़ की ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए इमोशनल हेल्प भी हो सकती है, मेंटल हेल्प भी हो सकती है, आप दे रहे हैं या फिर इसी तरीके की कोई भी हेल्प आपको मिल रही है।
तो देखिए ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है क्योंकि पेंटिकल्स मनी को रिप्रेजेंट करते हैं, तो मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों के अराउंड चीज़ें ज़्यादा रिवॉल्व होती हुई दिख रही हैं और इसी से ही रिलेटेड लेन देन भी रह सकता है। फिलहाल six of pentacles is a neutral card. ये ये नहीं कहता कि कोई बहुत अच्छी चीज़ हो रही है और ये ये भी नहीं कहता कुछ गलत हो रहा है। ये सिर्फ you know इसी तरीके के लेन देन की बात करता है और यही आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इस वीक रह रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द सन का कार्ड है। The sun is one of the best card in tarot. Sun का कार्ड हंड्रेड परसेंट येस की बात करता है। सन का कार्ड पॉजिटिविटी की बात करता है, हैप्पीनेस की बात करता है, जॉय की बात करता है। और हम सब जानते हैं जब सुबह सन आता है अंधेरा गायब हो जाता है और हर चीज़ क्रिस्टल क्लियर दिखाई दे रही होती है और यही सब कुछ आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। क्लैरिटी आ सकती है पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आप कंफ्यूज हो रहे थे, पीछे लो फील कर रहे थे, तो इस week overall you know in general आपको रीज़न ही नहीं पता, आपको ऐसे लग सकता है कि यार मन ना बड़ा खुश खुश सा लग रहा है और कुछ के लिए लिटरली कोई रीज़न हो सकता है जिसको लेकर एक हैप्पीनेस, जॉय आप महसूस कर रहे हैं, क्योंकि ये कार्ड सक्सेस, विक्ट्री की भी बात करता है, तो किसी भी पर्सनल फ्रंट के एरिया में एक सक्सेस, एक विक्ट्री भी आपको मिल सकती है। All in all personal front काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है स्ट्रेंथ। स्ट्रेंथ के कार्ड को जैसे कि आप देख पा रहे हैं लॉइन है और लॉइन कहीं चैलेंजेस को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो बहुत मेजर चैलेंजेस नहीं होंगे, बट यस छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं और कहीं लॉइन फ्रस्ट्रेशन, एंगर, गुस्से को भी रिप्रेजेंट करता है। तो इस तरीके की एनर्जीज रह सकती हैं, लेकिन साथ ही साथ स्ट्रेंथ का कार्ड आपको इस चीज़ का भी एहसास दिलाता है, इस चीज़ की भी रियलाइजेशन कराता है कि आपके अंदर बहुत ज़बरदस्त इनर स्ट्रेंथ है और अगर आपने इस इनर स्ट्रेंथ का इस्तेमाल किया या फिर इसके एक एहसास रखते हुए चीज़ों को डील किया तो जो भी चैलेंजेस हैं ना वो बहुत ही छोटे हो जाएंगे और बहुत आसानी से आप इनको डील कर लेंगे। लेकिन थोड़ा सा भी अगर आप डर गए, घबरा गए, तो फिर आप बहुत परेशान होंगे। तो all in all strength is not a negative card. ये सिर्फ और सिर्फ आपको ये कहता है कि ये हफ्ता कैसा जाएगा ये आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आपने लॉइन वाली एनर्जीज रखी, यानी कि बहुत करेजियसली, बहुत boldly, will power, strength, determination के साथ चीज़ों को डील किया, बहुत आसानी से आप हर चीज़ को डील कर पाएंगे। लेकिन थोड़ा सा भी आप डर गए तो फिर आप परेशान हो सकते हैं।
तो इस चीज़ का ख्याल खासकर इस वीक प्रोफेशनल फ्रंट में ज़रूर रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मून का कार्ड है और द मून कहीं अंधेरे को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि देखिए रात ही को मून होता है और जब मून होता है यानी कि रात होती है तो हमें कुछ भी चीज़ क्लियरली नहीं दिखती है। एक जैसे बोलते हैं ना एम्बिग्यूटी होती है, समझ में नहीं आ रहा होता ये क्या है, और अगर हम किसी नई जगह पे हैं तो हमें थोड़ा डर भी लगता है, एक इनसिक्योरिटी भी आती है। तो कुछ इस तरीके की एनर्जीज आपके पर्सनल फ्रंट में रहेंगी। अब देखिए इन सब चीज़ों को सुन के परेशान ना हों, क्योंकि ये लाइफ है, ये पॉसिबल ही नहीं है कि हर दम हमारे हिसाब से चीज़ें हों या फिर हर साप्ताहिक में आपके लिए बड़ा ही सन एम्प्रेस वाला कार्ड हो और सब चीज़ें अगेन मैं कहूँगी हैप्पी हैप्पी हों, ये पॉसिबल नहीं है। कभी खुश खुशी कभी गम, यही है ज़िंदगी। तो इस वीक मून का कार्ड कहता है किसी चीज़ को लेकर कंफ्यूजन रह सकती है, फियर इनसिक्योरिटी आप महसूस कर सकते हैं, but at the same time देखिए आप जो भी सिचुएशन है उसको लेकर अपनी सेल्फ टॉक क्या रखते हैं, एक्चुअली में वही डिटरमिन करेगा कि ये हफ्ता आपका कैसा जाएगा, चाहे फिर वो आपका प्रोफेशनल फ्रंट हो या फिर पर्सनल फ्रंट हो। तो प्रोफेशनल फ्रंट की जो गाइडेंस है वही पर्सनल फ्रंट में भी अप्लाई करेगी। अगर आप डर गए तो परेशान होंगे। इनफैक्ट मैं कहूँगी पर्सनल फ्रंट में डरने की भी बात नहीं है। अगर आप नेगेटिविटी में गुम हो गए, क्योंकि हमारा माइंड बहुत बहुत फर्टाइल होता है नेगेटिव थॉट्स के लिए। एक नेगेटिव थॉट आता है और ये नेगेटिविटी मल्टीप्लाई होनी शुरू हो जाती है और फिर हम इसी नेगेटिविटी में गुम हो जाते हैं। हमें इस चीज़ का एहसास ही नहीं होता कि ये तो हमने क्रिएट करी है। तो इस वीक अगर पर्सनल फ्रंट में आप अपनी सेल्फ टॉक का ख्याल रखें, आप इस चीज़ का ख्याल रखें कि जैसे ही नेगेटिव थॉट आता है आपने तुरंत उसको बोलना है रिकॉल कैंसिल डिलीट, यानी कि उसी टाइम अपने माइंड से, अपने फिजिकल बॉडी के सिस्टम से उसको डिलीट कर देना है। आप देखेंगे ये वीक आपका बड़ा अच्छा जाएगा। लेकिन जो एक नेगेटिव थॉट आया और आपने उसको एनर्जी देनी शुरू करी तो फिर आप बहुत परेशान होंगे। तो अगेन दोनों ही फ्रंट्स में वर्गोज आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि ये हफ्ता कैसा जाएगा, क्योंकि सिचुएशन सर्कमस्टांसेस थोड़े से चैलेंजिंग रह सकते हैं या फिर जिस तरीके से आप चाहते हैं उस तरीके से नहीं रह सकते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था वर्गोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।
तो चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सेवन ऑफ वॉन्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे चैलेंजेस रह सकते हैं, इश्यूज रह सकते हैं और जो भी आप काम कर रहे हैं या हो रहा है एक स्मूथ गोइंग नहीं मिलती हुई दिख रही है। कभी कभी होता है ना, हम थोड़ा सा एफर्ट करते हैं और हमें ज़्यादा रिजल्ट मिलता है, और कभी कभी होता है कि हमें थोड़ा ज़्यादा एफर्ट करना पड़ता है रिजल्ट को पाने के लिए, और कभी कभी हम बहुत एफर्ट करते हैं, हमें रिजल्ट मिलता ही नहीं है। और ये हफ्ता वो रहेगा जहाँ पे आपको हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा, आपको सक्सेस मिलेगी, आपको विक्ट्री मिलेगी, लेकिन तभी मिलेगी जब आप थोड़ा एक्स्ट्रा एफर्ट करेंगे, जब आप थोड़ा एक्स्ट्रा मेहनत करेंगे, जब आप थोड़े एक्स्ट्रा एक्शंस और इनिशिएटिव्स लेंगे। यानी कि जो भी चैलेंज है उससे आपने घबरा के गिव अप कर दिया तो फिर आप विक्ट्री को भी मिस करेंगे, आप सक्सेस को भी मिस करेंगे। लेकिन अगर आप घबराए नहीं, आपने will power रखी, डिटर्मिनेशन रखी और आप डट गए, नो मैटर what, आप तो अचीव करेंगे ही करेंगे। इस एनर्जी में रहे तो डेफिनेटली डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगी। अब चॉइस आपकी है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है, सॉरी पेज ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। और पेजेस Tarot में कहीं बच्चे होते हैं और बिगनिंग को रिप्रेजेंट करते हैं। तो सबसे पहली चीज़, या तो कोई बच्चा है, और बच्चे का मतलब ये नहीं होता है कि you know literally बच्चा है, कुछ के लिए हो सकता है लिटरली कोई यंग इंसान है जिनके साथ आपकी बड़ी इंटरेक्शंस हो रही हैं, बातचीत हो रही हैं। कुछ के लिए बड़े भी हो सकते हैं जिनकी बड़ी इमेच्योर एनर्जीज़ हैं, उनके साथ आप बहुत इंटरेक्ट कर रहे हैं। और अगर ऐसा नहीं है तो आपका ही एक बच्चों वाला एटीट्यूड हो सकता है जहाँ पे जो भी आप कर रहे हैं बहुत ज़बरदस्त एक एंथुजियाज्म है, एक्साइटमेंट है। जब भी एक कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि जोश में होश ना खोएं, थोड़ा सा अपनी ग्राउंडिंग ज़रूर कर लें। और दूसरी बात मैं कहती हूँ कि आप जोश में कोई भी नया काम ना शुरू कर लें। कितनी बारी होता है ना, कोई नई चीज़ होती है, हम बड़े एक्साइटेड होते हैं, हम you know उसमें खुद को इन्वॉल्व कर लेते हैं और थोड़े टाइम बाद हम बोर हो जाते हैं। तो कुछ इस तरीके की भी एनर्जीज रह सकती हैं जहाँ पर फिर से मैं कहूँगी बहुत हाई ऑन एनर्जी हैं और नई नई चीज़ें करना चाह रहे हैं, क्रिएटिविटी के साथ करना चाह रहे हैं, which is again very good. लेकिन जब तक आप हंड्रेड परसेंट श्योर ना हो, किसी भी नई चीज़ में खुद को ना इन्वॉल्व करें। किसी news, message, email, phone call का अगर आप वेट कर रहे हैं, आपको इस वीक मिल सकता है और ये news, message, phone call, email enthusiasm, excitement ला सकता है। और ओवरऑल भी कहीं बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट, मोटिवेशन रहता हुआ दिख रहा है। All in all personal front अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, बट येस, इस चीज़ का ख्याल रखें कि इमेच्योर तरीके से चीज़ों को ना डील करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशन फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एट ऑफ कप्स। जैसे कि इस कार्ड में आप देख पा रहे हैं जो फिगर है वो अपने घर को छोड़कर आगे बढ़ रहे हैं। अब देखिए इस कार्ड में घर है, लेकिन ये कार्ड किसी भी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ने की बात करता है। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सब स्कॉर्पियोज के लिए थोड़ा थोड़ा डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप सिंपली ट्रैवल कर रहे हैं इस वीक, कुछ के लिए हो सकता है आपने काम को इस हफ्ते के लिए छोड़ा है, आप बहुत ज़्यादा खुद को काम में नहीं इन्वॉल्व कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कोई प्रोजेक्ट है, कोई टीम है, या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको आपने इस वीक छोड़ा है, आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब रीज़न सब स्कॉर्पियोज के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी you know आप कर रहे थे या हो रहा था आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, वो आपको इतना हैप्पीनेस नहीं दे पा रहा था, इतना जॉय नहीं दे पा रहा था और इसलिए आप उसको छोड़कर आगे बढ़े हैं या बढ़ना चाह रहे हैं। कुछ के लिए देखिए जॉब भी हो सकती है, कुछ के लिए जगह भी हो सकती है, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है। कुछ के लिए हो सकता है आप हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ग्रेट नहीं फील कर रहे हैं और इसलिए कहीं you know इस वीक आप उतना काम नहीं कर रहे हैं, इतना ज़्यादा एक मोटिवेशन एंथुजियाज्म नहीं है। तो कहीं देखिए थोड़ा सा इमोशनली लो भी आप प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर या फिर इन जनरल महसूस कर रहे हैं। और अगेन बहुत एक इन्वॉल्वमेंट, बहुत एक पार्टिसिपेशन आपका आपके काम में नहीं रहता हुआ दिख रहा है। और फिर से कहूँगी इमोशनली थोड़ा सा लो फील करते हुए दिख रहे हैं। जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है वो आपको इतनी हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन इस वीक नहीं दे पा रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है। और जैसे कि इस कार्ड में देख पा रहे हैं जो फिगर है वो शील्ड अपने सामने रखे हुए हैं और सामने से जैसे you know उन पर अटैक हो रहा है और वो खुद को प्रोटेक्ट करना चाह रहे हैं। तो इस वीक खुद को आप कैसे प्रोटेक्ट करें, खुद को कैसे आप डिफेंड करें, इस पे आपकी सारी एनर्जी रहती हुई दिख रही है। हो सकता है छोटे मोटे इश्यूज हों, छोटे मोटे मसले हों, लेकिन कहीं आप बहुत स्ट्रांगली हर चीज़ को डील करते हुए दिख रहे हैं। आप गिव अप नहीं कर रहे हैं, आप बिल्कुल भी you know हार नहीं मान रहे हैं। हालांकि मन ही मन थोड़ा सा थक रहे हैं, थोड़ा सा एग्जॉस्टेड फील कर रहे हैं, लेकिन फिर भी फिर से मैं कहूँगी आप स्ट्रेंथ एंड स्टैमिना के साथ कंटिन्यू करते जा रहे हैं, चैलेंजेस को फेस करते जा रहे हैं। और देखिए ये नाइन नंबर का कार्ड है और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आप अपनी मंजिल मकसद के बहुत करीब हैं। आपने एक फाइनल एफर्ट करना है या फिर जो भी चैलेंज है ये फाइनल चैलेंज है, इसको आपने पॉजिटिवली स्ट्रांगली डील कर लिया तो जो भी आपका गोल है, मकसद है, डेफिनेटली आप उसको पालेंगे। इन इश्यूज, इन मसलों से भी आप बाहर निकल जाएंगे। तो देखिए इस वीक आपने बिल्कुल गिव अप नहीं करना है।
आपने बिल्कुल जिस तरीके के स्ट्रेंथ एंड स्टेमिना बनाया हुआ है इसको बनाए रखना है, क्योंकि फिर से मैं कहूँगी नाइन नंबर का कार्ड कहता है कि आप अपनी मंजिल मकसद के बहुत करीब हैं, एक फाइनल you know चीज़ें रह गई हैं और इसके बाद आप इन्हीं चैलेंजेस से खुद को बाहर निकाल लेंगे या चैलेंजेस आपके जो भी अभी आप फेस कर रहे हैं वो आप डील कर लेंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए सैजिटेरियस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द स्टार. स्टार के लिटरल मीनिंग को देखें तो इस वीक अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप स्टार रहेंगे। स्टार का मतलब हुआ कि लोग आपको अप्रिशिएट करेंगे, आपके जो भी एफर्ट्स हैं उनके लिए रिकॉग्नाइज करेंगे, आप लाइमलाइट में रहेंगे, लोग हो सकता है आपको फॉलो भी करें, स्पेशली अगर आप सोशल मीडिया से कनेक्टेड हैं। जैसे सेलिब्रिटीज़ होते हैं ना, हम बहुत उनको ऐसे ऑ में देखते हैं, तो जिस भी लेवल पे हैं या जो भी आप कर रहे हैं आपको बहुत ऑ में लोग देखते हुए दिख रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी एक एप्रिसिएशन आपको मिलता हुआ दिख रहा है। और दूसरी बात स्टार का कार्ड कहता है कि पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपने उम्मीद खोई या नहीं भी खोई, इस वीक आप बहुत पॉजिटिव, बहुत होपफुल चीज़ों को लेकर रहते हुए दिख रहे हैं, एक उम्मीद जागती हुई दिख रही है। तो overall star is a very very beautiful card और इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कुछ इस तरीके की ही एनर्जीज रहने की बात करता है। और अगर आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, जो फिगर हैं दोनों हाथों से दे रही हैं, तो हो सकता है कि आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में कोई भी चीज़ हो सकती है, प्रोजेक्ट हो सकता है या जो भी काम आप कर रहे हैं उसमें पूरी तरीके से फोकस्ड हैं और अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं और ज़रूर आपको उतना ही एक पॉजिटिव आउटकम, एक रिवॉर्ड भी मिलता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी ऑल इन ऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए रिन्यूअल का कार्ड है और ये कार्ड कहीं रिन्यू करने की बात करता है। अब देखिए जनरल रीडिंग है तो थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। किसी चीज़ को या मैं कहूँगी किसी पुरानी चीज़ को नए सिरे से करना चाह रहे हैं, नए सिरे से कर रहे हैं। अब देखिए ये भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि भाई आप अपने घर को रेनोवेट करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है किसी लव्ड वन के साथ कुछ इश्यूज मसले चल रहे थे, थोड़ा सा गैप आया था और कहीं you know आप का फिर से उनसे कनेक्शन बन रहा है, नए सिरे से आपका रिलेशनशिप आगे बढ़ रहा है, या you know कोई पर्सनल फ्रंट में इंसान के साथ कनेक्शन खो गया, इस वीक रिन्यू हो रहा है। तो जो भी दो तीन चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा रिन्यूअल का मतलब सिंपली और सिंपली होता है किसी पुरानी चीज़ को नए तरीके से, फ्रेश तरीके से कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर कुछ तो रिफ्रेश आपके पर्सनल फ्रंट में इस वीक रह रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेनी है और आप उसके बारे में सोच रहे हैं। कुछ के लिए किसी भी लेवल पे एंडिंग बिगनिंग भी रह सकती है। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो मेजर एंडिंग बिगनिंग नहीं रहेगी, बट किसी भी लेवल पे हो सकता है किसी पुरानी चीज़ को ख़त्म कर रहे हैं और जो भी नई चीज़ें पेंडिंग थी करना चाह रहे थे, या you know वैसे ही नई चीज़ें कुछ हो रही हैं आपके पर्सनल फ्रंट में, तो ऑल इन ऑल ठीक ठाक पर्सनल फ्रंट भी रहता हुआ दिख रहा है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मार्स ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of red maroon इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था सेजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है queen of cups. Queen of cups का कार्ड किसी भी चीज़ को लेकर बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल होने की बात करता है। कुछ के लिए सिचुएशन हो सकती है, कुछ के लिए आपके कोई कुलीग हो सकते हैं, कोवर्कर हो सकते हैं, कुछ के लिए जो भी काम आप कर रहे हैं उसको लेकर, या अगेन मैं कहूँगी कोई भी चीज़ हो सकती है। और हो सकता है कि आप बहुत अटैच हो रहे हैं। और देखिए नॉर्मली भी जब हम ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल होते हैं तब कहीं हम अपने सोचने समझने की बुद्धि को खोते हैं, क्योंकि ये जो इमोशंस होती हैं ना, ये काले बादल की तरह होती हैं जो हमारी विजडम के ऊपर छा जाती हैं और हम राइट डिसीजंस, राइट चॉइसेस नहीं ले पाते हैं। और ख़ासकर जब ये एनर्जीज प्रोफेशनल फ्रंट में होती हैं तो फिर और ज़्यादा चीज़ें ख़राब होती हैं। तो मैं आपको यही कहूँगी कि थोड़ा सा हार्ट और माइंड का बैलेंस रखें, और क्योंकि ये प्रोफेशनल फ्रंट है तो ज़्यादा एक लॉजिकल एटीट्यूड या फिर लॉजिकल अप्रोच आप चीज़ों को डील करने के लिए ज़्यादा रखें। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कोई फीमेल है जो कि बहुत लविंग, केयरिंग, इमोशनल, सेंटिमेंटल हैं, उनके साथ आपका ज़्यादा वास्ता पड़ रहा है, उनके साथ आपका ज़्यादा कनेक्शन हो रहा है और वो आपको लेकर बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप उनको लेकर बड़े इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं। और ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी कि आप किसी भी चीज़ को लेकर, इंसान को लेकर या सिचुएशन को लेकर सेंटिमेंटल हो रहे हैं, इमोशनल हो रहे हैं, मूड स्विंग्स हो रहे हैं, कभी आप बहुत अच्छा फील कर रहे हैं, कभी बहुत लो फील कर रहे हैं। तो देखिए अगर आप इस वीक को अच्छा करना चाहते हैं, कुछ नहीं करना है, बस अपने इमोशंस को बैलेंस रख करना है और इनफैक्ट मैं कहूँगी हार्ट और माइंड का बैलेंस रखना है और you know थोड़ा सा इमोशनली स्ट्रांग बनना है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए किंग ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है। तो देखिए कहीं एक रिवर्स सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। पर्सनल फ्रंट में नॉर्मली लोग इमोशनल होते हैं और प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़ा प्रैक्टिकल होते हैं, रियलिस्टिक होते हैं। आपका थोड़ा सा इस वीक ऑपोजिट रहता हुआ दिख रहा है। आप प्रोफेशनल फ्रंट में बड़े इमोशनल हो रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में बड़े प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो रहे हैं। या तो आप किसी चीज़, इंसान या कनेक्शन को लेकर बड़े कमिटेड हो रहे हैं, डिवोटेड, डेडिकेटेड हो रहे हैं, या फिर you know कोई इंसान हो सकते हैं आपके पर्सनल फ्रंट में जो आपके लिए बड़े कमिटेड हैं, डिवोटेड हैं, डेडिकेटेड हैं। और इनफैक्ट ये जो भी इंसान हैं जो बड़े कमिटेड और डिवोटेड हैं वो बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होंगे, उनकी तरफ से बड़ी एक सपोर्टिव एनर्जीज़ हैं। और ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें आप लोगों के लिए अहम रह रही हैं। या तो आप पैसा खर्च कर रहे हैं या फिर आपके पास पैसा आ रहा है, and all in you know good spirit, मतलब इसमें कुछ ख़राब ऐसा नहीं होता हुआ दिख रहा है। बट ये ये चीज़ें आप लोगों के लिए अहम रह सकती हैं। All in all personal front ठीक रह रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट के लिए मैंने आपको बताया, थोड़ा सा ख्याल रखेंगे तो प्रोफेशनल फ्रंट भी आपका अच्छा जाएगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए चिरॉन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक वजह से आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है नाइट ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक तेज़ी, एक स्पीड आती हुई दिख रही है। एक बहुत ही अगेन मैं कहूँगी तेज़ी वाली मूवमेंट भी आ सकती है। अब देखिए थोड़ा थोड़ा सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है पीछे किसी चीज़ में बहुत अटका हुआ महसूस कर रहे थे, आपको लग रहा था स्टक हो गई हैं चीज़ें, आगे ही नहीं बढ़ रही हैं। इस week all of a sudden बड़ी तेज़ी से you know उसमें से आप बाहर निकलेंगे। कुछ के लिए हो सकता है लिटरली आप ट्रैवल कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग चल रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि जो भी आपका गोल है, मकसद है, जो भी काम आप कर रहे हैं, बहुत स्पीड से आप उसको ख़त्म करना चाह रहे हैं, गोल मकसद को बहुत तेज़ी से आप अचीव करना चाह रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ें बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही हैं और आप कहीं उनके साथ अपनी स्पीड को मैच करना चाह रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कहीं आप पीछे ना रह जाएँ। तो ओवरऑल इसी के अराउंड एनर्जी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए सेवन ऑफ कप्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा एक you know distracted C energies हैं। जितना अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप अपने गोल मकसद को लेकर फोकस्ड हैं, एक कंसंट्रेशन है, उतना ही पर्सनल फ्रंट में आप बहुत ज़्यादा डिविएटेड, डिस्ट्रैक्टेड रहते हुए दिख रहे हैं। आपको यही नहीं समझ में आ रहा कि आप चाहते क्या हैं, आपको क्या करना चाहिए इस सिचुएशन में, और इसीलिए शायद आप सोच तो बहुत ज़्यादा रहे हैं लेकिन आप कुछ कर नहीं रहे हैं। कितनी बार ये होता है ना कि हम बस प्लानिंग ही करते रहते हैं, हम ख्वाब ही देखते रहते हैं, हम विजन ही क्रिएट करते रहते हैं और प्रैक्टिकल रियलिस्टिक स्टेप्स नहीं लेते हैं उनको अचीव करने के लिए। और जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ, भाई आपने विजन बनाया बहुत अच्छा किया, आप ख्वाब देख रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन जब तक आप प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे आपके ख्वाब रियलिटी में नहीं कन्वर्ट होंगे ना। तो इस चीज़ का ख्याल रखें, खासकर अगर आपको लगे कि भाई आप इसी एनर्जीज़ में हैं। और दूसरी बात, हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेना है और बहुत सारी चीज़ें आपके मन में हैं या फिर बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं और इसीलिए आप डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। तो जितना भी डिफ़िकल्ट हो आप फाइनली डिसीजन चॉइस ज़रूर लें, क्योंकि जब तक हम इनडिसाइसिव वाली एनर्जीज़ में होते हैं ना तब तक हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं, हम स्टक हो जाते हैं। ग्रोथ और प्रोग्रेस के लिए फाइनली डिसीजन लेना और उसके लिए मैसिव एक्शन लेना बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है और दोनों ही चीज़ें कहीं मिसिंग रहती हुई दिख रही हैं। ना तो एक सही तरीके से आप डिसीजन ले पा रहे हैं और ना ही एक्शन ले रहे हैं और ना ही you know आप उस डायरेक्शन में, फिर से मैं कहूँगी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर कुछ कर रहे हैं। तो इन चीज़ों को करेक्ट किया, पर्सनल फ्रंट आपका बहुत अच्छा जाएगा। और अगर नहीं इन चीज़ों का ख्याल रखा तो फिर by the end of the week आपको लगेगा कि भाई ख़राब गया वीक, मतलब इन द सेंस कि कुछ ख़राब नहीं हुआ बट येस कुछ कंस्ट्रक्टिव भी नहीं हुआ। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सेजिटेरियस साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा थर्सडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ सोर्ड्स और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप थोड़ा सा स्टक महसूस कर सकते हैं, जहाँ पर आपको ऐसे लग सकता है ना तो आप आगे जा पा रहे हैं ना ही आप पीछे आ पा रहे हैं। और देखिए इसके लिए सब पाइसेस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो बहुत छोटे मोटे मसले रहते हुए दिख रहे हैं। और दूसरी बात देखिए, इस चीज़ को सुन के आप परेशान भी ना हो क्योंकि आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है। और दूसरी बात Tarot Guidance के लिए होता है, तो इस रीडिंग से कैसे आप गाइडेंस लेके अपने हफ्ते को बेहतर कर सकते हैं, आप उस पर फोकस करें। तो कार्ड के हिसाब से आप शायद कुछ चीज़ों को सुन के अनसुना कर रहे हैं, देख के अनदेखा कर रहे हैं। And most of the times ऐसा हम तब करते हैं जब हम किसी भी मसले में अपने आप को उलझाना नहीं चाहते हैं या फिर हमें लगता है कुछ इशू, कुछ मसला हो सकता है, और ऐसा करके हम टेम्परेरीली चीज़ों को अवॉइड कर रहे होते हैं, क्योंकि बैक एंड पे चीज़ें धीरे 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 बड़ी होती रहती हैं और एक दिन आता है वो इतनी बड़ी हो जाती हैं कि हम चाह कर भी उनको नहीं अवॉइड कर पाते हैं और फिर उनको डील करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो देखिए सबसे पहली चीज़, आपने जो चीज़ें आपको ठीक नहीं लग रही हैं उनको अनदेखा नहीं करना, अनसुना नहीं करना, अपनी तरफ से स्टैंड लेना है। और दूसरी बात ये भी हो सकती है कि आप थोड़ा सा you know action initiatives भी नहीं ले रहे हैं जो कि लेने की ज़रूरत है। तो इन चीज़ों को अगर आप चेक करके करेक्ट करेंगे, इस वीक हो सकता है कि बहुत ग्रेट तरीके से चीज़ें ना रहें, बट आने वाले हफ्तों के लिए आप चीज़ों को आसान कर पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक ज़रूर रखें। All in all weekly reading है, बहुत बड़े मसले नहीं होंगे, छोटी मोटी चीज़ें होती हैं जहाँ पर you know हम थोड़ा सा स्टक फील करते हैं, तो उस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है या तो एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आप महसूस कर रहे हैं या फिर कैसे एक स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आए उस पर फोकस कर रहे हैं। और कहीं देखिए किसी चीज़ को लेकर थोड़े से क्लिंगी, थोड़े से ऑब्सेसिव, थोड़े से पॉजेसिव भी आप हो सकते हैं। अब ये भी सब पाइसेस के लिए डिफ़र करेगा, कुछ के लिए कोई कनेक्शन, कोई रिलेशनशिप हो, हो सकता है जिसको लेकर बहुत एक अटैचमेंट आप महसूस कर रहे हैं, थोड़े पॉजेसिव ऑब्सेसिव हो रहे हैं। कुछ के लिए कोई मटेरियलिस्टिक चीज़ हो सकती है। होता है ना कितनी बारी हम कोई बहुत एक्सपेंसिव चीज़ खरीदते हैं और हम बड़े अटैच हो जाते हैं, हमें एक फियर आ जाता है कि पता नहीं ये ख़राब ना हो जाए या फिर हम इसे अच्छे तरीके से हैंडल करें, हम बड़े पर्टिकुलर हो जाते हैं। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। ओवरऑल के लिए ये कार्ड कहता है थोड़ा सा आप you know fixated rigid हो रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, एक फ्लेक्सिबल अप्रोच नहीं रख पा रहे हैं। थोड़ा सा आप हो सकता है स्टबन भी हो रहे हैं और बहुत क्लिंगी हो रहे हैं किसी भी चीज़ को लेकर। कितनी बारी किसी लव्ड वन की अच्छी बात या बुरी बात को हम पकड़ कर बैठ जाते हैं, हम let go ही नहीं करते हैं, तो ये भी एक एनर्जी रह सकती है। और जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, कुछ के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए जगह हो सकती है, तो कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको लेकर आप थोड़े से या काफ़ी रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं। तो देखिए जब हम बहुत फोकस्ड होते हैं अपने गोल अपने मकसद को लेकर, वो बड़ी अच्छी बात होती है। Will power determination बड़ी अच्छी बात होती है, लेकिन जब यही डिटर्मिनेशन ओवर हो जाती है तो वो ज़िद में बदल जाती है, तो वो एक फिक्सेटेड रिजिड एनर्जीज में बदल जाती है जो कि हमें परेशान करती है। तो एक मॉडरेट तरीके से चीज़ों को डील करें। अगेन will power determination है, आप बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा सा भी आपको लगे कि आप you know बहुत ज़िद्दी हो रहे हैं किसी चीज़ को लेकर, बहुत ऑब्सेसिव हो रहे हैं, तो उसको ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। ओवरऑल के लिए four of pentacles is not a negative card, ये बहुत अच्छा कार्ड है। ये फिर से मैं कहूँगी कहता है कि स्टेबिलिटी आएगी, सिक्योरिटी आएगी पर्सनल फ्रंट में, फाइनेंशियली और मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों के पॉइंट ऑफ व्यू से आप काफ़ी बेहतर फील करेंगे।
आप काफ़ी you know एक जैसे बोलते हैं ना कि कंफर्टेबल फील करेंगे। और हो सकता है कि आप किसी चीज़ में इन्वेस्ट भी कर रहे हैं, ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए you know कोई काम है पर्सनल फ्रंट में आप कर रहे हैं उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, कुछ के लिए लिटरली पैसों से रिलेटेड इन्वेस्टमेंट हो सकती है, कुछ के लिए हो सकता है आप सेविंग कर रहे हैं या सेविंग पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। तो ओवरऑल पर्सनल फ्रंट अच्छा जा रहा है। प्रोफेशनल फ्रंट को आप कैसे अच्छा कर सकते हैं उस पर अगर आप फोकस करेंगे तो प्रोफेशनल फ्रंट भी आपका अच्छा रहेगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए सैटर्न ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige and brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।